Money making machine media business का सात दिनों का प्रोग्राम लॉन्च हो चुका है दोस्तों। www.pehlabusiness.com पे जाके इनरोल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में भी आपको पहला Business की लिंक मिल जाएगी। Now let's enjoy the episode, don't miss to check it out. Pehla business.
आज का एपिसोड दोस्तों शुरू करने से पहले ही बता दूं कि आज के एपिसोड में बहुत ही जूस भरा पड़ा है। पैसे को लेके, बड़ा अमाउंट अचीव करने को लेके रियल में तगड़ी इंफॉर्मेशन आज के इस एपिसोड से निकल के आई है, इसलिए एपिसोड एंड तक जरूर कंप्लीट करना। चलिए शुरू करते हैं पहले एंड्रू टेट के साथ कि एंड्रू टेट ने अपना पहला मिलियन डॉलर कैसे बनाया। पहला मिलियन डॉलर बनाना दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि पहला एक अमाउंट, तगड़ा अमाउंट अर्न करना बहुत ही बड़ी बात होती है। ये कोड क्रैक करना यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट होता है फ्यूचर में मल्टी मिलियनर या फिर बिलियनर बनने के लिए। एंड्रू टेट का दोस्तों पहला Business था वेब कैम स्टूडियो का Business. वेब कैम स्टूडियो का Business दोस्तों बहुत ही ज्यादा उभर रहा है। आज मल्टी बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री बन चुकी है वेब कैम स्टूडियो Business की। क्या होता है वेब कैम स्टूडियो है बता दूं दोस्तों। कभी भी आप एडल्ट कोई वेबसाइट पे गए होगे, कभी भी एडल्ट वेबसाइट ऐसे वीडियोस जो क्रोम पे आप सर्च करते हो रात को कभी भी, तब आपको कोई ना कोई ऐसे पॉपअप मैसेजेस दिखाई दे रहे होते हैं कि लड़की से बात करो, इस कॉल नंबर पे बात करने के लिए क्लिक करो। फिर यदि कोई क्लिक करता है तो वहां पे एक पेमेंट सिस्टम आती है, आप पे करते हो, फिर सामने से लड़की आपके साथ चैट करती है, वीडियो कॉल पे बात करती है। इस Business को दोस्तों कहा जाता है वेब कैम स्टूडियो। एंड्रू टेट ने वेब कैम स्टूडियो का Business शुरू किया क्योंकि एंड्रू टेट जब Business के बारे में रिसर्च कर रहा था, अटेंशन दे रहा था, तब एंड्रू टेट ने देखा कि ये तो मजेदार Business है, क्योंकि बहुत सारे ऐसी लड़कियां उनके कांटेक्ट में थी जिन्हें पैसे की ज़रूरत थी, तो उन्हें पैसा कमाना था। तो एंड्रू टेट ने पूरा ऐसे Business सेटअप किया कि पहले एक और एडवर्टाइजमेंट कैसे चलानी है ऐसी एडल्ट वेबसाइट पे, वे लर्न कर लिया, एडवर्टाइजमेंट फिर वहाँ पे रन करना शुरू कर दिया, एक और से बहुत सारे लड़कियों का अरेंजमेंट किया और पूरा वेब कैम Business को प्रोफेशनली चलाया। आज दोस्तों ओनली फैंस करके जो एक प्लेटफॉर्म है यही काम करता है, वेब कैम स्टूडियो का Business है only fans. Multi billion dollar का दोस्तों वे स्टार्टअप बन चुका है। फ्यूचर में मैं आपको बता रहा हूं, मैं बहुत सारे पॉडकास्ट सुनता रहता हूँ, बहुत सारे इन्वेस्टर का पॉडकास्ट भी सुनता रहता हूँ। आज दोस्तों बहुत सारे इन्वेस्टर लाइन में लगे हैं, लाइन में लगे हैं ओनली फैंस में इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि ओनली फैंस दोस्तों फ्यूचर में 20, 30, 50, 100 बिलियन तक का स्टार्टअप बन सकता है, 50, 100 बिलियन तक की कंपनी बन सकती है। इतनी डिमांड है दोस्तों ऐसे Business इसकी। अब ना मैं आपको एक मजेदार बता, बात बता रहा हूँ ओनली फैंस पे। ओनली फैंस पे होता क्या है कि आप ना इंडियन गर्ल, रशियन गर्ल, किसी भी गर्ल से बात कर सकते हो। आपको मंथली एक सब्सक्रिप्शन पे करना है और आपको यहाँ पे क्या क्या मिल जाएगा, एक्सेस मिल जाएगा उनसे बात करने का। लेकिन रियलिटी ये होती है दोस्तों कि आप तो पैसा पे कर देते हो, as the only fans subscription person कोई भी बंदा पैसा पे कर देता है, आपको लगता है जो पैसा पे करता है बंदा उन्हें लगता है कि मैं सही कोई रियल गर्ल से बात कर रहा हूँ जिनके लिए मैंने सब्सक्रिप्शन अमाउंट पे किया है। लेकिन नहीं दोस्तों, वहाँ पे कोई गर्ल होती ही नहीं है। वो एक्चुअली में इंडिया के कोई कॉल सेंटर वाले लड़के से बात कर रहा होता है, यानी कि लड़का लड़के से बात करता है, अपना फ्रस्ट्रेशन एंग्जाइटी दूर करता है और ऐसी चीज़ के लिए पैसा पे करता है। इंडिया, फिलीपींस, बांग्लादेश ऐसे देशों में दोस्तों, हमारी ही कंट्री की बात कर रहा हूँ, इंडिया में, बांग्लादेश में और फिलीपींस जैसी कंट्री में जो डेवलपिंग कंट्री है या फिर अफ्रीका अंडर डेवलपिंग कंट्री में दोस्तों क्या होता है, ओनली फैंस का यहाँ पे टेक्सटिंग सेंटर है। टेक्स्ट, टेक्स्ट, टेक्सटिंग सेंटर का मतलब है यहाँ पे बहुत सारे जो यूएस की इंस्टाग्राम मॉडल है उनको लोग पैसा पे करते हैं मंथली बेसिस पे कि आप हमसे बात करो, टेक्स्ट बात करो। अब ऐसे मॉडल दोस्तों यहाँ पे क्या करते हैं, ऐसी एजेंसी हायर करते हैं। अब एजेंसी में बंदे बैठते हैं दोस्तों, हाँ जी एजेंसी में इंडिया में बंदे बैठे बैठते हैं, जैसे कॉल सेंटर होता है ना वैसे टेक्स्ट सेंटर ओनली फैंस के चलते हैं। यहाँ पे इंडियन लड़का जैसे सामने से रिप्लाई आता है ना तो यहाँ पे इंडियन लड़का बैठ के रिप्लाई देता है, लेकिन वहाँ पे जो सब्सक्रिप्शन पे कर चुका है उन्हें लगता है कि कोई सही में लड़की है जो मेरे साथ बात कर रही होती है। ऐसे भी Business चलते हैं दोस्तों। एक वाई कॉम्बिनेटर दुनिया का one of the most successful funding देने वाला Business बने वेंचर है वाई कॉम्बिनेटर। वाई कॉम्बिनेटर का स्लोगन है दोस्तों, वाई कॉम्बिनेटर का always build what the people want, कि ऐसी ही चीज बिल्ड करो जो जनता चाहती है। तो जनता यही चाहती है, इसलिए दोस्तों only fans multi billion dollar का स्टार्टअप बन चुका है। एंड्रू टेट में, टेट ने भी दोस्तों ओनली फैंस जैसा ही, लेकिन अपने आप एक हिसाब से कह लीजिए इंडिपेंडेंट वेबकैम स्टूडियो का पहला Business बनाया था और रात दिन मेहनत करके फर्स्ट मिलियन डॉलर अपने वेबकैम स्टूडियो से ही बनाया था। एंड्रू टेट खुल के बात करता है कि मैं वेबकैम स्टूडियो में था पहले, अभी तो नहीं हूँ, अभी मैंने वेबकैम स्टूडियो बंद कर दिया, लेकिन जब मैंने शुरू किया था वेबकैम स्टूडियो में प्रोफेशनली वहां पे भी एज अ Business ही वेबकैम स्टूडियो को ट्रीट कर रहा था, यानी कि कुछ भी इनलीगल चीज नहीं कर रहा था। It's like जैसे हम गर्लफ्रेंड हायर करते हैं वीडियो कॉल पर बात करने के लिए, वैसे ही मैं वेबकैम सर्विस चला रहा था। और कुछ जो हम समझते जो वीडियोस क्रोम पे आते, एडल्ट वेबसाइट पे आते, ऐसा कोई स्टूडियो मेरा नहीं था। सिंपली वेबकैम स्टूडियो का ही Business था, प्योर मनी मेकिंग एक हिसाब से कह लीजिए, पैसा बनाने का ही ऑनलाइन ये Business था उनका वेबकैम स्टूडियो का। आज दोस्तों एंड्रू टेट ने तो वह काम बंद कर दिया। आज मेन उनका Business जो चलता है उनका एमएलएम Business है, यानी कि जो उनकी यूनिवर्सिटी है वहाँ से पैसा निकालते हैं। रेफरल उनके बारे में मैंने बात कर दी है, तो एंड्रू टेट पे एक वीडियो मैंने बना दिया है, तो चेक कर लेना। उनके क्लब है, कसिनोज है, तो ये सारे उनके अर्निंग के सोर्स है। आज तो बहुत सारे तरीके से पैसा बना रहे हैं। चलिए एक दोस्तों मैं और बंदे के बारे में बता देता हूँ। मैंने कहा ना कि आज का एपिसोड जूस से भरा हुआ है, एंड तक जरूर कंप्लीट करना। एंड्रू विल्किंसन करके एक बंदा है, एंड्रू टेट की तरह ही एंड्रू विल्किंसन।
ये बंदा दोस्तों ब्रोक था, स्टार्टिंग के टाइम पे कुछ नहीं था, जीरो से शुरुआत कर रहा था। एक वेबसाइट बनाता है, वेबसाइट का नाम है Dribbble, D R I double D R I double B L E, Dribbble ये डिजाइनिंग वेबसाइट है दोस्तों। आज तो आपको बहुत मजेदार लग रही होगी, लेकिन एंड्रू विल्किंसन ने इस Business को, एक वेबसाइट को अराउंड 12 साल पहले बनाया था, 12 साल पहले बनाया था। और यही जो वेबसाइट है ये उन्हें पैसा कमा के दे रही थी, ये उनके लिए मनी मेकिंग मशीन थी, केव काउ चीज थी कि यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे उन्हें yearly 2 million 3 million dollar का रेवेन्यू आ रहा था। सबसे पहला मिलियन भी एंड्रू विल्किंसन ने इसी वेबसाइट से बनाया। अब इसी वेबसाइट से जो ये पैसा आता था पर ईयर के बेसिस पे 1 मिलियन, 2 मिलियन, 3 मिलियन, इसी पैसे को यूटिलाइज करके दोस्तों एंड्रू विल्किंसन ने टाइनी करके और Business ओपन कर दिया, Business वेंचर ओपन कर दिया। टाइनी के अंडर और भी बहुत सारे बिजनेसेस दोस्तों एंड्रू विल्किंसन परचेस करने लगा। और आज दोस्तों एंड्रू विल्किंसन की जो टाइनी कंपनी है वो पब्लिक कंपनी है, public listed stock market, Canada के स्टॉक मार्केट में लिस्टेड कंपनी है। 600 मिलियन की यहाँ पे एंड्रू विल्किंसन की नेटवर्थ है। कैनेडियन दोस्तों सिटीजन है और टाइनी उनकी कनाडा की कनाडा बेस्ड कंपनी है। इसलिए पहला मिलियन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड तक वीडियो में बने रहोगे, एंड तक एपिसोड में बने रहोगे तो आप भी दोस्तों प्रैक्टिकली आपका 1 मिलियन डॉलर कैसे अचीव करना है ना वो भी मैं आपको बता दूंगा, लेकिन वो जूस मैंने एंड में डाला हुआ है। एक और बंदे के बारे में बात करते हैं दोस्तों, ये तो हमारा इलोन मस्क भाई है। इलोन मस्क ने दोस्तों at the age of 27, at the age of 27 पहला मिलियन डॉलर बनाया। कैसे बनाया? जिप टू कंपनी से। बहुत स्मार्ट बंदे थे दोस्तों, बहुत स्मार्ट बंदे थे, मीन्स इलोन मस्क और उनके भाई, इलोन मस्क और उनके भाई ने दोस्तों मिलके यहाँ पे जिप टू कंपनी की शुरुआत की थी। प्री इंटरनेट के टाइम पे दोस्तों इलोन मस्क ने इंटरनेट कंपनी की शुरुआत की, जो क्या कर दी थी, जो Business ओनर की डायरेक्टरीज को अपने लोकेशन के साथ ऑनलाइन अवेलेबल करा रही थी। ये कुछ ऐसा ही हो गया दोस्तों कि इलोन मस्क ने स्टार्टिंग टाइम पे ऐसी कंपनी बनाई, आसान भाषा में बता रहा हूँ, जो Business इसको ऑनलाइन लेके आती थी कि यदि आपको बाल कटाने हैं तो आप इंटरनेट पे जाके जिप टू पे जाके एक्सेस ले सकते हो कि आसपास बाल काटने वाली दुकान कौन सी है और लोकेशन कहाँ पे है। पहले सब किताबें होती थी, कॉल नंबर वाली किताबें चलती थी कि यदि आपको ये सर्विस यूज़ करनी है, प्लम्बर की सर्विस यूज़ करनी है तो ये कॉल नंबर है, तो ये कॉल नंबर पे आप कॉल लगा के सर्विस ले सकते थे। लेकिन ये सारी चीज़ को दोस्तों यहाँ पे पहली बार इलोन मस्क ने ऑनलाइन लेके आना शुरू किया। Business directory regarding pre internet company बनाई जिप टू। और ऐसे दोस्तों इलोन मस्क ने एक कंपनी सोल्ड की किसी और एक कंप्यूटर कंपनी को, तब इलोन मस्क ने पहला मिलियन डॉलर बनाया। सबके मिलियन डॉलर दोस्तों अलग अलग तरीके से बने। मैं नवीन जैन की बात कर लेता हूँ दोस्तों, नवीन जैन भी बिलियनर है। नवीन जैन ने अपना पहला मिलियन डॉलर दोस्तों बिल गेट्स के साथ काम करके बनाया। तो यदि आपको कोई बहुत तगड़े स्मार्ट जीनियस एंटरप्रेन्योर का साथ सहकार मिल जाता है और उनके लिए आप काम में आ जाते हो, फिर भी आप मिलियन डॉलर बना सकते हैं। तो नवीन जैन ने सही बनाया। नवीन जैन की दोस्तों एक कंपनी बड़ी ही मजेदार है, मैं उस कंपनी के बारे में बात करता हूँ। वह कंपनी का नाम है यहाँ पे इंटेलियस कंपनी का नाम है इंटेलियस। इंटेलियस दोस्तों करती क्या है ये बता देता हूँ। इंटेलियस एक टाइप की स्केमी कंपनी है, सर्च कर लेना इंटेलियस, आपको मिल जाएगा। मान के चलिए कि आपकी नई नई कोई गर्लफ्रेंड बनी है, नई नई कोई गर्लफ्रेंड बनी है, आप यूएस में रहते हो। अब आपको जानना है कि क्या पास्ट में आपकी गर्लफ्रेंड का कोई रिकॉर्ड था क्रिमिनल कि नहीं था। क्या पता आपकी जो गर्लफ्रेंड नई नई बनी है, आपको कहीं पे मेट्रो पे दो आंखें मिल गई और आपकी गर्लफ्रेंड बन गई, लेकिन अब आपको जानना है आपके गर्लफ्रेंड की हिस्ट्री, क्या क्रिमिनल रिकॉर्ड था कि नहीं था, कुछ था कि नहीं था। फिर आप दोस्तों नवीन जैन की वेबसाइट इंटेलियस पे जाके सर्च कर सकते हो कि ये पर्सन का, ये पर्सन का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड पास्ट में था कि नहीं था। नवीन जैन ने दोस्तों इंटेलियस कंपनी ऐसे ही बिल्ड की। देखिए गवर्नमेंट में सारा डेटा रहता है, तो गवर्नमेंट में सारा डेटा ऑफलाइन बेस पे रहता है। नवीन जैन ने दिमाग लगाया, इंटेलियस कंपनी बनाई और वे सारे डेटा को ऑनलाइन एक्सेस कराना शुरू कर दिया यहाँ पे। अब इसमें थोड़ा बहुत स्कैम ये है दोस्तों कि जब आप पेमेंट करते हो ना, पेमेंट कि चलिए मुझे मेरी गर्लफ्रेंड की पास्ट हिस्ट्री जाननी है, क्या क्रिमिनल रिकॉर्ड है कि नहीं है, इसमें बहुत सारी सर्विस दोस्तों इंटेलियस में वे प्रोवाइड कराते हैं। तो अब आपसे ना वे आपके कार्ड की पेमेंट डिटेल ले लेंगे और पेमेंट डिटेल लेने के बाद दोस्तों वहाँ पे एक छोटा सा मार्क होगा, वे ऑटोमेटिक टिक हो जाएगा कि आप हमें पर मंथली बेसिस पे ट्वेंटी डॉलर पे करोगे क्योंकि आपने हमारे इंटेलियस सर्विस को यूज़ किया है। लोगों को पता भी नहीं चलता है दोस्तों, एक बार पे कर देते हैं ट्वेंटी डॉलर और हर महीने ट्वेंटी डॉलर कटते जाते हैं, कटते जाते हैं, कटते जाते हैं। किसी पर्सन ने अपनी गर्लफ्रेंड की हिस्ट्री जानने के लिए सिर्फ एक बार ट्वेंटी डॉलर पे किया था, उन्हें लगता था सिर्फ एक बार है, लेकिन वहां पे लिखा होता है ट्वेंटी डॉलर पर मंथ। ऐसे दोस्तों ये वेबसाइट तगड़ा पैसा बनाती है और नवीन जैन इसीलिए बिलियन डॉलर का मार्क अचीव कर सके। तो ऐसे थोड़ा बहुत हटके इंटरेस्टिंग अमेजिंग स्केमी Business इंटरनेट की दुनिया में चलते हैं। चलिए एक और आपको यहाँ पे ये, ये अमेरिका का मोस्ट हेटेड बंदा है मार्टिन सकेली। मार्टिन सकेली दोस्तों जब हाई स्कूल में था, हाई स्कूल से ही जिम क्रेमर, जिम क्रामर, क्या नाम है, C R A M E R, Kramer ले लीजिए, सिर्फ जिम करता हूँ, जिम यहाँ पे यूज करूंगा वर्ड। मार्टिन सकेली ने दोस्तों यहाँ पे काम करना शुरू किया जिम के हेज फंड के लिए, हाई स्कूल से ही, हाई स्कूल से ही। अब यहाँ पे थोड़े बहुत दोस्तों मेरे बाल बीच में आ रहे हैं, आई के सामने तो मुझे पहले ठीक करने पड़ेंगे, तो दो सेकंड दीजिएगा। थोड़े बहुत लंबे बाल के शौक रखने के दोस्तों ये डिसएडवांटेज डिसएडवांटेज है, अनकट एपिसोड में बाल अच्छे करने पड़ते। चलिए बाल सही हो गए, मेरे कैमरे के सामने आ रहे थे।
अब मैं बात करता हूँ मार्टिन सकेली की। लैपटॉप में थोड़ा बहुत कैमरे की तरह ही दिख जाता है, तो दिख गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मार्टिन सकेली दोस्तों अमेरिका का मोस्ट हेटेड बंदा है। क्यों हेटेड बंदा है? क्योंकि ये बंदे ने दोस्तों एक मेडिसिन की कॉस्ट टेन एक्स ज्यादा महंगी कर दी थी। अब मार्टिन सकेली जब हाई स्कूल में था तब जिम के हेज फंड में काम करता था। जिम के हेज फंड में काम करना लर्न कर दिया। लर्न करने के बाद दोस्तों एक बार क्या किया कि किसी एक मेडिसिन कंपनी को हेज किया, किसी भी एक मेडिसिन कंपनी के स्टॉक को एक हिसाब से कह लीजिए शॉर्ट किया। शॉर्ट करने का मतलब है वे कंपनी के वे इनसाइड जान गए थे, एक दूसरी मेडिसिन कंपनी थी कि यह मेडिसिन कंपनी में कुछ दम नहीं है, इसके शॉर्ट, इसके शेयर को हम यहाँ पे शॉर्ट करते हैं। यानी कि खुद रिसर्च किया कि कंपनी में कोई दम नहीं है, बाद में वही डेटा लीक कर दिया पब्लिक में, न्यूज़ में कि यह कंपनी बेकार है, ये कंपनी में फ्रॉड है, स्कैम है, और पहले से ही उन्होंने स्टॉक को, वे कंपनी के स्टॉक को शॉर्ट करके रखे थे। इसलिए जैसे जैसे कंपनी के भाव गिरे, स्टॉक गिरे, वैसे वैसे उनका प्रॉफिट बढ़ा। तो वैसे मार्टिन सकेली ने पहली बार दोस्तों वन मिलियन डॉलर का मार्क अचीव कर लिया। मजेदार बात यह है दोस्तों कि एक बार ना ये वन मिलियन डॉलर से ज्यादा की अर्निंग कर लेते, बाद में ये स्टॉक मार्केट का काम ही छोड़ देते हैं। मार्टिन सकेली समझ जाते हैं कि बॉस हेज फंड रिस्की चीज है, मेजोरिटी हेज फंड फेल हो जाते हैं, दस साल में बहुत सारे हेज फंड खुलते हैं बंद होते हैं, इनसे अच्छा है। मार्टिन सकेली एक चीज समझ गए थे कि फार्मास्यूटिकल एवरग्रीन इंडस्ट्री है, फार्मास्यूटिकल में धंधा बनाओ। इसलिए बाद में दोस्तों मिलियनर बनने के बाद मार्टिन सकेली ने बहुत रिसर्च कर लिया था मेडिसिन इंडस्ट्री के रिगार्डिंग। फिर एक फार्मास्यूटिकल कंपनी लॉन्च की, उनके price ten X hundred X कर दिए और ऐसे अमेरिका के मोस्ट हेटेड पर्सन बने, लेकिन हंड्रेड मिलियन डॉलर की अर्निंग भी बनाई। उन्होंने दोस्तों बिलियनर बनने के रिगार्डिंग एक स्टेटमेंट दिया है, वह स्टेटमेंट मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। मार्टिन सकेली ने कहा है कि प्यूब मेड करके गवर्नमेंट का डेटाबेस है, PubMed, P U B M E D करके गवर्नमेंट का डेटाबेस है, वहां पे सारे बायोमेडिकल लिटरेचर पढ़े, बायोमेडिकल लिटरेचर पढ़े, रिसर्च पढ़ा है कि ऐसे ऐसे ये टाइप की दवाएं बनती है। 36 मिलियन पेपर है ऑलरेडी प्यूब मेड में। यदि आपके पास टाइम है और यदि आप टिक करके बैठ के वे रिसर्च को रीड कर सकते हो, फिर आप बिलियनर बन सकते हो। कहना चाहते हैं कि बॉस बहुत सारा रिसर्च पड़ा हुआ है, कैसे कैसे डिफरेंट टाइप की मेडिसिन बनानी है जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डिजीज को क्योर कर सके। यदि आपके पास टाइम है तो आप काम करो, फंडिंग उठाओ, उनके रिगार्डिंग मेडिसिन बनाओ और फिर बनो बिलियनर। तो ऐसे मार्टिन सकेली ने ये चीज़ बताई है। और वे भी दोस्तों वैसे ही मेडिसिन में इंडस्ट्री में यहाँ पे उनकी फार्मास्यूटिकल कंपनी के थ्रू ही उन्होंने हंड्रेड मिलियन डॉलर का मार्क अचीव किया और पहला वन मिलियन डॉलर का मार्क भी ऐसे ही किसी भी फार्मा कंपनी को शॉर्ट करके किया। अब मैं आपको बता रहा हूँ एलेक्स हार्मोजी का नाम सुना होगा, एलेक्स हार्मोजी, यूट्यूब पर वीडियोस आप देखते होंगे। एलेक्स हार्मोजी एलेक्स हार्मोजी ने दोस्तों अपना पहला मिलियन डॉलर बनाया जिम लॉन्च के थ्रू। जिम लॉन्च क्या है, जिम लॉन्च बात कर लेते हैं। एलेक्स ने पहले खुद की एक जिम ओपन की, जिम लॉन्च की, लर्न कर गए पूरा कि कैसे जिम को प्रॉफिटेबल बनाए। देखिए ऑफलाइन Business को प्रॉफिटेबल बनाना भी एक अपने आप में स्किल है, मुश्किल भी होता है। एलेक्स पहले खुद लर्न कर गए कि जिम को प्रॉफिटेबल कैसे बनाना है, जिम के लिए मार्केटिंग कैसे लेके आनी है, जिम में कैसे कैसी ऑफर लेके आए कि जिम में यहाँ पे मेंबरशिप फुल हो जाए, जिम में, में मेंबर ज़्यादा से ज़्यादा आए। खुद लर्न कर लिया, एक खुद जिम लॉन्च ओपन कर दी एक ब्रांड, बाद में खुद चार यहाँ पे फ्रेंचाइजी ओपन कर ली जिम लॉन्च से ही। बाद में दोस्तों उन्होंने एक चीज़ करना शुरू किया, एलेक्स हार्मोजी की बात कर रहा हूँ, उन्होंने एक चीज़ की कि अब ना हमें काम करते हैं, हम जितने दूसरे जिम ओनर है ना, क्योंकि देखिए पूरे अमेरिका में दोस्तों थाउजेंड्स ऑफ जिम ओनर है, उनको एक ही चीज़ चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर चाहिए। अब एलेक्स हार्मोजी दोस्तों उन्हें भी सिखाने लगे, उनके साथ टाई अप करने लगे और उनके साथ पार्टनरशिप एक हिसाब से करने लगे। मेन हिसाब से दोस्तों उनका कोचिंग का Business उन्होंने शुरू किया कि कैसे हम हमें जिम से ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने और जिम फ्रेंचाइजी को डिफरेंट तरीके से कैसे अप्रोच करना है एक बड़ा Business यहाँ पे बनाने के लिए। इसलिए शुरुआत एक जिम से की, बाद में चार फ्रेंचाइजी ओपन की और बाद में कैसे जिम को सक्सेसफुल बनाना है वे सिखाने लगे। खुद की पर्सनल ब्रांडिंग बिल्ड की दोस्तों एलेक्स हार्मोजी ने आज, और आज एक और नेक्स्ट लेवल के Business तक पहुंच चुके हैं दोस्तों। आज ना उनका एक और Business है एक्विजिशन डॉट कॉम करके, एक्विजिशन डॉट कॉम, वहां पे वे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लाइफस्टाइल बिजनेसेस को या फिर ऑफलाइन बिजनेसेस को जो अच्छे लगते हैं, प्रॉफिटेबल है, उन्हें ओन करते हैं, अपने पोर्टफोलियो के अंदर लेते हैं और फिर उन्हें ज़्यादा प्रॉफिटेबल बनाते हैं और उन्हें ऑटोमेट करते हैं और वहाँ से पूरे एक पोर्टफोलियो से पैसा बनाते हैं। तो आज उनका लेटेस्ट Business है एक्विजिशन डॉट कॉम। ऐसे दोस्तों मैंने एक चीज़ नोटिस की है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जो ये यूएस के एंटरप्रेन्योर है ना, दिमाग तगड़ा होता है। पहले एक चीज़ करते हैं कि मिलियन डॉलर का मार्क अचीव करते हैं, जैसे कि मैंने अभी इस, इसी जो मैंने आपको एग्जांपल दिए सात आठ एग्जांपल में, देखिए एंड्रू विल्किंसन ने भी यही किया, पहले ड्रिबल करके वेबसाइट बनाई और डिजाइनिंग एजेंसी बनाई। एक हिसाब से वेबसाइट दोस्तों एजेंसी मान लो, क्या है एजेंसी, डिजाइनिंग एजेंसी बारह साल पहले बनाई थी, Business ओनर के लिए लोगो बना दे रहे थे, यूएक्स यूआई इलस्ट्रेशन सब कुछ, तो ये बारह साल पहले कर रहे थे। मिलियनर बन गए। मिलियनर के बाद दोस्तों उन्होंने एक पूरा यहाँ पे टाइनी डॉट कॉम करके क्या किया, Business पोर्टफोलियो का ही Business शुरू कर दिया। यानी कि एक होल्डिंग कंपनी बनाते हैं और एक होल्डिंग कंपनी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बिजनेसेस वे खरीदते हैं, परचेस करते हैं। जैसे कि कोई सलून का Business परचेस कर लिया, कोई और यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट की कंपनी परचेस कर ली, कोई और बेकरी का Business परचेस कर लिया, कोई और ऑनलाइन अच्छे सॉफ्टवेयर अफिलिएट बिजनेसेस परचेस कर लिए। तो एलेक्स भी ये कर रहे हैं। पहले एक बार जिम लोन से मिलियनर बने, बाद में आज एक्विजिशन डॉट कॉम के थ्रू एक होल्डिंग कंपनी बनाते हैं पूरी।
क्योंकि यूएस के एंटरप्रेन्योर का ना एक सोच का लेवल ही नेक्स्ट लेवल पे होता है, सोच का लेवल ही नेक्स्ट लेवल पे होता है। हमारे यहाँ पे देखिए कोई बंदा सात आठ करोड़ कमा ले तो लगता है ना अरे यार सात आठ करोड़ बहुत बड़ी बात है, एक वेबसाइट से सालाना आठ करोड़ तो आ रहा है, फिर क्या कमाने की जरूरत है। अब यहाँ पे आप देखो जो मैंने बात की यहाँ पे एंड्रू विल्किंसन की, ऑलरेडी दोस्तों आज भी कुछ किए भी ना उनको ये ड्रिबल कंपनी पूरी ऑटोमेट चलती है, उनकी वेबसाइट से उन्हें थ्री फोर मिलियन डॉलर आते हैं, three four million dollar profit उनके घर पे आता है, घर पे प्रॉफिट की मैं बात कर रहा हूँ कितने हो गए इंडियन करेंसी में बीस तीस करोड़ रुपए वैसे आते। आज तो नेटवर्थ सिक्स हंड्रेड मिलियन डॉलर की है, कितना हो गया सिक्स हंड्रेड मिलियन डॉलर अराउंड दोस्तों, थाउजेंड्स ऑफ करोड़ हो गए। एक ना मैं मजेदार बात शेयर कर देता हूँ, मैं एंड्रू विल्किंसन को सुनता हूँ, फॉलो भी करता हूँ। एंड्रू विल्किंसन बात करते हैं कि आप कितना भी पैसा कमा लो ना, आपसे ऊपर कोई ना कोई तो होता ही है। वो बात करते हैं कि एक बार मुझे एक इनविटेशन मिला, इनविटेशन मिला यहाँ पे हंड्रेड मिलियन डॉलर के क्रूज पे पार्टी का इनविटेशन। हंड्रेड मिलियन डॉलर का क्रूज मीन समझ सकते हो सब अरबपति वहां पे होते हैं, उनकी पार्टी में एंड्रू विल्किंसन को इनविटेशन मिला। एंड्रू विल्किंसन गए, उन्हें लगा कि चलिए थोड़ा बहुत नेटवर्किंग करते हैं, तो सामने एक बंदा ड्रिंक ले रहा था और एंड्रू विल्किंसन भी था, तो एंड्रू विल्किंसन को लगा कि चलिए नेटवर्किंग करते हैं, सिक्स हंड्रेड मिलियन डॉलर की नेटवर्थ एंड्रू विल्किंसन की। लेकिन सामने जो बंदा था ना जो ड्रिंक कर रहा था, वे बंदे की नेटवर्थ थी दोस्तों ट्वेंटी बिलियन डॉलर की, ट्वेंटी बिलियन डॉलर की। सामने वाले बंदे ने एंड्रू विल्किंसन से पूछा क्या करते हो, कौन सी कंपनी है? तो एंड्रू विल्किंसन ने बोला कि मैं एक होल्डिंग कंपनी चलाता हूँ, उठा ही नहीं। सामने वाले पर्सन ने पूछा कितने, कितनी नेटवर्थ वैल्यूएशन क्या है? <laughs> एंड्रू विल्किंसन ने बोला सिक्स हंड्रेड मिलियन डॉलर। तो सामने वाला पर्सन ऐसे लाइफस्टाइल Business ऐसे करके फिर वो चला गया, आगे बढ़ गया। एंड्रू विल्किंसन कहता है कि यार मुझे, मुझे ना बहुत ही वो वाली फीलिंग आई कि मैं तो बहुत गरीब हूँ, सिक्स हंड्रेड मिलियन डॉलर के साथ भी मैं तो बहुत गरीब हूँ, क्योंकि वे ऐसी जगह पे गए थे जी, ऐसी पोजीशन पे गए थे, वहां पे ten billion, twenty billion, thirty billion ही वाले थे। अब टेन बिलियन, ट्वेंटी बिलियन के सामने सिक्स हंड्रेड मिलियन बहुत छोटा लगता है, इसलिए वे स्टेटस, स्टेटस गेम की बात कर रहे थे कि आप कितना भी पैसा कमा लो, यदि आप स्टेटस गेम में एंटर हुए ना तो आप कभी सेटिस्फाइड नहीं हो पाओगे। तो ये थोड़ी बहुत मैंने हटके बात कर दी, मैंने कहा ना जूस से भरा एपिसोड है तो थोड़ा बहुत आपके साथ शेयर कर, कर देता हूँ जो भी कुछ मैं लर्न कर रहा हूँ। चलिए आगे दोस्तों बात करते हैं केविन रोज के बारे में। केविन रोज एक बंदा है, पहला मिलियन डॉलर बनाता है दोस्तों डिग करके एक ब्लॉगिंग वेबसाइट से। डिग करके एक ब्लॉगिंग वेबसाइट बनाता है, डी आई डबल जी करके, डी आई डबल जी आज भी चल रही है, आर्टिकल है ब्लॉगिंग के, blogging website, simple news article blogging website बनाता है और अराउंड वन मिलियन डॉलर में केविन रोज सोल्ड करता है। सोल्ड करने के बाद यहाँ पे तीन को फाउंडर मिलके टेलीविजन प्रोडक्शन कंपनी आज चला रहा है। लेकिन पहला मिलियन डॉलर कैसे बनाया? ब्लॉगिंग साइट से बना लिया। मैं कहता हूँ ना, स्मार्ट एंटरप्रेन्योर इंटरनेट से ही पहला अच्छा खासा अमाउंट बना लेते हैं। तो ब्लॉगिंग एक ऐसी चीज है बॉस, अच्छे से करोगे तो यार यहाँ से भी पैसे बन सकते हैं। बहुत सारी सक्सेस स्टोरी है, टाइम देना पड़ेगा, लर्न करना पड़ेगा। केविन रोज के बाद दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ आज अब नोहा कागन की। नोहा कागन को दोस्तों आप जानते होंगे, यूट्यूबर है, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस डालते रहते हैं। नोहा कागन ने पहली बार अपना एक जॉब से शुरुआत की पैसा कमाने की, तगड़ा पैसा कमाने की, मिंट डॉट कॉम करके। मिंट डॉट कॉम एक टाइप की दोस्तों ब्लॉगिंग साइट ही मान लो, M I N T dot com, लेकिन फाइनेंस रिगार्डिंग ब्लॉगिंग साइट मान लो। नोहा कागन ने वहां पे जॉब से शुरुआत की। नोहा कागन ने दोस्तों उनसे पहले फेसबुक पे अप्लाई किया था, तो फेसबुक के वे forty ninth, forty ninth employ थे, फोर्टी नाइन्थ। लेकिन नोहा कागन को दोस्तों फेसबुक से निकाल दिया गया था कि you have not level of IQ that required in Facebook. Noah Kagan बहुत ही स्मार्ट बंदा है दोस्तों, इतने स्मार्ट लेवल के बंदे को भी दोस्तों फेसबुक में जॉब से निकाल दिया गया था जब वे फोर्टी नाइन्थवा मेंबर था। फिर समझ सकते हो कि जो फेसबुक के अर्ली मेंबर रहे होंगे वे कितने स्मार्ट हो गए। जो फेसबुक के टॉप जो स्टार्टिंग के हंड्रेड एम्प्लॉय थे वे बहुत ही नेक्स्ट लेवल के जीनियस थे। तो नोहा कागन ने फेसबुक में एंट्री ली लेकिन निकाल दिया। बाद में मिंट डॉट कॉम को ज्वाइन किया, मिंट डॉट कॉम को ज्वाइन किया, एक ब्लॉगिंग वेबसाइट, अफिलिएट वेबसाइट, ऐसा ही कुछ मान लो, फाइनेंस वाली चीज। फिर खुद की चीज शुरू कर दी, ऐप सुमो डॉट कॉम करके नोहा कागन ने शुरू किया। और पहला मिलियन डॉलर ही दोस्तों नोहा कागन ने मिंट ऐप सुमो से ही बनाया। ऐप सुमो आज भी दोस्तों नोहा कागन के लिए मनी मेकिंग मशीन है। नोहा कागन दोस्तों आज ऐप सुमो से ही तगड़ा पैसा कमाते हैं। ऐप सुमो क्या है दोस्तों? ऐप सुमो यहाँ पे सॉफ्टवेयर रिव्यू साइट है। सॉफ्टवेयर रिव्यू कह सकते हो, सॉफ्टवेयर अफिलिएट कह सकते हो, यानी कि आपको यदि सॉफ्टवेयर की ग्रेट डील चाहिए तो आप ऐप सुमो पे जाओगे, रिव्यू रीड करोगे और आपको बेस्ट कूपन जो से होते हैं ना, वैसे बेस्ट डील मिलेगी ऐप सुमो से। नोहा कागन ने दोस्तों 10-12 साल पहले अराउंड चीज शुरू की थी ये ऐप सुमो करके। 12 साल से दोस्तों इसी पे टिके रहे। टाइम के साथ वेबसाइट की अथॉरिटी बढ़ती रही, ट्रस्ट वर्दीनेस बढ़ती रही। आज Noah Kagan multi million dollar की एक सबसे कह लीजिए प्रॉफिट वाली ये साइट चला रहे हैं। उनको मल्टी मिलियन डॉलर का प्रॉफिट होता है सिर्फ ऐप सुमो से। नोहा कागन की नेटवर्थ है 200 मिलियन डॉलर प्लस की। आज 200 मिलियन डॉलर प्लस की ये बंदे की नेटवर्थ है। क्यों दोस्तों? चीजें करते रहे करते रहे, धीरे धीरे धीरे, छोड़ी नहीं, इंटरनेट पे छोटे से शुरुआत की और 10-12 साल 15 साल बाद आज एंजॉय कर रहे हैं तगड़े अमाउंट को। चलिए मैं आपको अब एक मोइज अली की बात कर देता हूँ। मोइज अली दोस्तों मैंने एक बार स्टोरी कवर की थी, आप यदि हमारे पुराने व्यूअर है तो जानते होंगे, मोइज अली ने दोस्तों तीन साल में, अराउंड दो से तीन साल में एक नेचुरल डिओड्रेंट करके परफ्यूम ब्रांड बनाई, नेचुरल डिओड्रेंट नेटिव करके, एन ए टी I V करके बनाई और 100 मिलियन डॉलर में प्रॉक्टर एंड गैम्बल को सेल कर दी, प्रॉक्टर एंड गैम्बल को सेल कर दी natural deodorant brand, D to C brand, direct to consumer. लेकिन ये दोस्तों मोइज अली का पहला मिलियन डॉलर नहीं था, मोइज अली का पहला मिलियन डॉलर था दोस्तों यहाँ पे क्राफ्ट स्पिरिट ऑनलाइन सेल करके, हाँ, पहला मिलियन डॉलर उन्होंने बनाया था। ये थोड़ा बहुत डिफिकल्ट लग रहा होगा कि ये क्राफ्ट स्पिरिट क्या है। अब क्राफ्ट स्पिरिट दोस्तों एक टाइप की विस्की होती है, कस्टमाइज विस्की आप मान लो। मोइज अली ने पहली बार यहाँ पे ऑनलाइन एक स्टोर बनाया और ऑनलाइन स्टोर पे क्राफ्ट विस्की सेल करना उन्होंने शुरू किया, ऑनलाइन स्टोर। देखिए यहाँ पे मैं मोइज अली की स्टोरी क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने क्राफ्ट विस्की ऑनलाइन सेल करके पहला मिलियन डॉलर अचीव कर लिया। बाद में ना उन्होंने नेटिव शुरू किया। नेटिव भी दोस्तों एक हिसाब से डी टू सी जो ब्रांड थी, डायरेक्ट टू कंज्यूमर, सेम काम है, ऑनलाइन स्टोर ही है उन्होंने जो बनाया। यानी कि ना आपका जो पहला कोई काम होता है ना वह सफल हो जाता है ना किसी भी एंटरप्रेन्योर का, फिर उनसे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कनेक्टेड काम ही बड़े स्केल पे एंटरप्रेन्योर करते हैं और वन मिलियन डॉलर से ten million dollar, hundred million dollar के मार्क तक पहुंच जाते हैं। चलिए मोइज अली की बात यहाँ पे मैंने कर दी है। अब मैं लास्ट यहाँ पे बात करूंगा माइकल सिकांड के बारे में। माइकल सिकांड, लेकिन दोस्तों माइकल सिकांड के बारे में बात करने से पहले ना मैं एक बंदे के बारे में बात कर देता हूँ जो कि अमेरिका के लिए, अमेरिका के एंटरप्रेन्योर के लिए एक इंस्पिरेशन है, एंड्रू कार्नेगी। एंड्रू कार्नेगी, आपने नाम सुना होगा एंड्रू कार्नेगी का। एंड्रू कार्नेगी दोस्तों यहाँ पे एक हिसाब से कह लीजिए इनोवेटर थे, स्टील इंडस्ट्री के इनोवेटर थे अमेरिका के लिए। जैसे हमारे यहाँ रतन टाटा है ना, वैसे ही हो गए एंड्रू कार्नेगी अमेरिका के लिए। एंड्रू कार्नेगी ने दोस्तों अपना पहला मिलियन डॉलर बनाया था ऑयल वेल से, ऑयल वेल से, यानी कि ऑयल के कुएं खोद के, ऑयल निकाल के। देखिए आज के टाइम मैं ये स्टोरी ऐड क्यों कर रहा हूँ, मैंने मेजोरिटी जो एग्जांपल दिए ना वे सारे बंदे पैसे वाले बने, मिलियनर बने इंटरनेट कंपनी से, क्योंकि इंटरनेट का टाइम था। लेकिन जो बंदा दोस्तों अमीर बनना चाहता है ना वह किसी भी टाइम का एरा चल रहा हो वह बन जाएगा। एंड्रू कार्नेगी दोस्तों इंटरनेट तो नहीं था तो उन्होंने नई अपॉर्चुनिटी निकाली। तब के टाइम पे ऑयल की डिमांड थी तो उन्होंने ऑयल के कुएं खोदना शुरू किया और ऑयल से दोस्तों उन्होंने पहला मिलियन डॉलर बनाया था एंड्रू कार्नेगी ने। बाद में तो स्टील से लेके बहुत सारे Business में उनकी यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट थी, Business टाइकून बने थे। तो ये मैंने चीज़ शेयर कर दी कि बॉस एक्चुअली में तो टाइम कोई मैटर नहीं करता, जिन्हें अमीर बनना है, जिन्हें भूख होती है, वे कुछ ना कुछ करके तब के टाइम की अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफाई करके पैसा बना ही लेते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ लास्ट दोस्तों, मैंने पर्सन का नाम लिया माइकल सिकांड। ये बंदा दोस्तों 21 साल का है, 21 साल का ओवर फ्यूचर करके एक यूट्यूब चैनल चेक कर लेना, शॉर्ट यूट्यूब चैनल है ओवर फ्यूचर करके, इनके साथ उनका मीडिया Business है। 21 साल की उम्र में दोस्तों अराउंड थोड़ा बहुत Business पीक पे पहुंचा मीडिया Business माइकल सिकांड का, और एट द एज ऑफ आज 22-23 दोस्तों माइकल सिकांड ने ये Business सोल्ड कर दिया, मॉर्निंग ब्रू ने अक्वायर कर लिया उनको, मीडिया कंपनी को अक्वायर कर लिया और आज पहला मिलियन डॉलर बना लिया। रिसेंट टाइम की बात कर रहा हूँ, लास्ट ईयर की बात कर रहा हूँ, लास्ट ईयर टू यानी कि यदि मैं आपको एग्जैक्ट नंबर बताऊँ ना, लास्ट 365 डेज, लास्ट 365 डेज में दोस्तों ये बंदा मिलियनर बना है मीडिया Business से। मैंने अपना programme money making machine media business इसीलिए दोस्तों लॉन्च किया है क्योंकि ये दोस्तों सबसे लेटेस्ट अपॉर्चुनिटी है कम टाइम में पहला मिलियन डॉलर अचीव करने की। अब आपके माइंड में डाउट होगा कि क्या मैंने मिलियन डॉलर बना लिया? नहीं दोस्तों, मैंने मिलियन डॉलर तो नहीं बनाया, लेकिन मैं ऑलरेडी पैसा बना रहा हूँ। एक टाइम के बाद मैं भी मिलियन डॉलर बना लूंगा। अब एक और बात करता हूँ कि मैंने मेरा मीडिया Business को पेड क्यों रखा है, क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट आते हैं कि थोड़ा बहुत प्रोग्राम के बारे में ब्रीफ बता दो, तो मैं बता दूं मैंने मीडिया Business को दोस्तों इसलिए पेड रखा है क्योंकि मैंने मीडिया Business से भारत में पैसा कैसे बनता है ये कोड मैंने क्रैक कर लिया है। ये कोड मैंने क्रैक कर लिया है, लेकिन ये कोड क्रैक करने के लिए मुझे 3 साल लगे। अब दोस्तों जो चीज को क्रैक करने के लिए मुझे 3 साल लगे उनके लिए तो मैं पैसा चार्ज करूंगा ही करूंगा, क्योंकि मैं, मैं भी एट the end businessman हूं और आपको भी Business ही करना है। तो हर एक चीज फ्री में देके तो मैं भी पैसा नहीं कमा पाऊंगा, और यदि आपका भी हर एक बार फ्री वाला माइंडसेट रहा तो आप भी पैसा नहीं कमा पाओगे। तो सबसे पहली चीज मैं इसलिए पैसा चार्ज कर रहा हूं क्योंकि मुझे 3 साल लगे कि सही मायने में भारत में मीडिया Business से पैसा कैसे बन सकता है, क्योंकि वहां पे मैंने मेरे अर्निंग प्रूफ डाले। मीडिया Business के प्रोग्राम में मैंने मेरे अर्निंग प्रूफ डाले, 7 दिन का मीडिया Business का प्रोग्राम है, इसलिए मैं पैसा चार्ज करता हूं क्योंकि मैंने क्रैक कोड कर लिया है मीडिया Business से पैसा कैसे बनता है, प्रॉफिट कैसे बनता है, मैंने अर्निंग प्रूफ लाइव डाले, तो इसलिए पैसा चार्ज करता हूँ। एक केड, एक जो कोड क्रैक कर, करने का मतलब क्या होता है पता है दोस्तों आपको? आपने जीटीए खेली होगी, ग्रांड थीफ ऑटो वाइस सिटी एक गेम आती थी, तब कब आप कभी भी कोई कोड लगाते थे और आप, अ, डाइव होने के बाद वापस जिंदा हो जाते थे, आपका ब्लड अनलिमिटेड हो जाता था, आप पानी में स्विम करने लगते थे जीटीए गेम में। वैसे ही दोस्तों कुछ ऐसा ही क्रैक है जो मैंने मीडिया Business को लेके क्रैक किया है। और हर एक इंडस्ट्री में आपको कोई ना कोई कोड क्रैक करना पड़ेगा, बाद ही आप वहां से पैसा कमाना शुरू करोगे। अब क्रैक का मतलब होता है दोस्तों, कोड को क्रैक करने का मतलब होता है, मैं सिंपली बात कर रहा हूं कि एग्जैक्ट ये स्टेप है, एक काम है, ये काम करोगे तो आप पैसा कमाना शुरू कर दोगे। तो इसलिए दोस्तों प्रोग्राम को पेड रखा है। और मेरा एक दोस्तों सबसे तगड़ा रीजन है प्रोग्राम को पेड रखने का। देखिए यूट्यूब पे यदि मैंने डाल दिया, 7 दिन का प्रोग्राम डाल दिया, फ्री में डाल दिया, मान के चलिए डाल दिया, फिर ना आप अंडर, आप डिफरेंस ही पता नहीं कर पाओगे कि कौन सा एक्शन लेने वाला नॉलेज है और कौन सा मोटिवेशन लेने वाला नॉलेज है, समझ गए?
यूट्यूब पे ना यदि मैंने डाल भी दिया ना प्रोग्राम, फिर आप, आपका मतलब दोस्तों मेजोरिटी व्यूअर की मैं बात करूं, as a normal nature of platform, YouTube nature of platform क्या है, सिर्फ एंटरटेनमेंट होना, एंटरटेन होना, मोटिवेशन लेना, थोड़ा बहुत लर्न करना। लेकिन एक्शन वाली बात में दोस्तों लोग फर्क नहीं समझ पाएंगे। यूट्यूब पे डाल दिया तो एक्शन कोई नहीं ले पाएगा, क्योंकि सिंपल सी बात है बॉस, और भी हजारों लाखों करोड़ों वीडियो पड़े तो आप पहले मेरे प्रोग्राम में क्लिक करोगे, पांच मिनट देखोगे, हाँ पांच मिनट देख लिया, बाद में चले गए कोई एक और वीडियो की ओर। तो मेरा प्रोग्राम ऐसा नहीं है बॉस, तीन साल लगे मुझे क्रैक करने में, कोड को क्रैक करने में, इसलिए इस प्रोग्राम को पेड रखा है। सबसे तगड़ा रीजन ये है कि बॉस ये सात दिन का प्रोग्राम है, मीडिया Business को लर्न करने में टाइम लगता है। सात दिन आपको भी टिक कर बैठना पड़ेगा। यूट्यूब पे फ्री में डाला ना तो आप सात दिन तक टिक के बैठ नहीं पाओगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि सावन ने सात दिन का कोई प्रोग्राम डाला है। ये मेरा रीजन है पेड करने का, और सिंपल सी रीजन है यहाँ पे यदि मैं आपको बात करूं खुल के, मैंने मेहनत की है, मैंने अपना टाइम डाला है। दो चीज होती है यार, मैंने प्रोग्राम बनाने में टाइम डाला, मैं यदि यही ये जो टाइम है कोई और चीज में डालता तो वहां से पैसा कमा लेता। इसलिए मैंने मीडिया Business का दोस्तों सात दिन का प्रोग्राम पेड रखा है। और यदि आपको एग्जीक्यूट करना है फिर ही आप परचेस करना प्रोग्राम को, फिर ही एनरोल और ज्वाइन करना, क्योंकि यदि आप एग्जीक्यूट नहीं करोगे तो वर्थ it नहीं है मेरा कोई प्रोग्राम। जब लगे कि बॉस एग्जीक्यूट करना है, फर्स्ट मिलियन डॉलर का मार्क अचीव करना है, तो आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। आपके सामने लास्ट 365 डेज का दोस्तों मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। बंदा यहाँ पे माइकल सिकांड लास्ट 365 डेज भी अभी कंप्लीट नहीं हुए, पहला मिलियन डॉलर का मार्क अचीव कर लिया विद इन थ्री इयर्स। तो कैसे कैसे मीडिया Business चलते हैं, offline media business, online media business, Bharat से कैसे मीडिया Business प्रॉफिटेबली निकलते हैं, कैसे सोल्ड कर सकते हैं, कैसे पैसे बन सकते हैं without product with product, A to Z सात दिन का प्रोग्राम इसलिए मैंने बनाया। तो यदि आपका बन रहा है इरादा कि फर्स्ट मिलियन डॉलर का मार्क अचीव करना है इंडिया में बैठ के, तो आप फिर प्रोग्राम को एनरोल कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों ऐसे जूस से भरे एपिसोड तो हम आपके लिए लेके आएंगे ही आएंगे। चलिए मिलते हैं एपिसोड अगले एपिसोड में। धन्यवाद। फ्रॉम Savan Sojitra.